सरकार की ओल से 20 लाख करोड के आर्थिक पेकेज को प्रदेश की केबिनेट मंतरी डॉक्टर बीडी कल्ला ने आउकडों का माया जाल बताیا है कल्ला ने कहा कि केंदर ने सिर्फ रिण देने का प्रावधान किया है आमजन को कोई राहत नहीं मिली उन्होंने कहा कि केंदर सरकार को बिजली के बीलों का इस्थाई शुल्क माफ करना चाहिए इस दोरान बीडी कल्ला से एक खास बाचीत की हमारे समवाधाता दिनीश कसाना ने कोरोना वैस्विक माहमारी के चलते देश में जो इस्थितियां पैदा हुई है आर्थिक गतिविदिया थमसी गई है ऐसे में प्रदान मंत्री मोदी ने आत्म निर्बर भारत बनाने का एक वीजन हाथ में लिया इसके लिए 20 लाग करोड के पैकेज की गोशना किये इसके लिए के इंसरकार के और से सभी सेक्टर्स के लिए अलग-अलग प्रावधान किये गए हमारे साथ हैं उर्जा मंत्री बीडी कल्ला जी कल्ला साब जिस तरह का एक वीजन प्रदान मंत्री मोदी ने हाथ में लिया आत्म निर्बर भारत बने और इसके लिए 20 लाग करोड का पैकेज दिया है उसमें ज्यादा तर योजना है केवल रिंड देने की है रिंड लेकर तब तक आदमी काम चलाएगा जबकि भारत सरकार को चाहिए था कि वे राहूल गांदी जी ने जो नियाय योजना दी थी उस तरह से जो माईगरेंट लेबर हैट खौमचे वाले ठेले वाले रेडी वाले पान वाले और जो मज़ूर वर्ग है किसान वर्ग ह इनके खाते में दसने सजार पे कम से कम डालते तो उनसे उनकी पर्चेजिंग बढ़ती और पर्चेजिंग बढ़ने से वे डिमांड क्रियेट करते तो उत्बादन बढ़ता और अर्थी वेवस्ता का पईयां पट्री पे चड़ जाता बिजली कंपनियां के रही हैं कि राजस्थान में जो इस्तितियां पैदा हुई है पहले से उनके उपर भारता और अब बिजली के बिल जो उप्वोगता है वो जमा हो नहीं पा रहे हैं तो ऐसे में सरकार को भी मदद के लिए आगे आना होगा अब किन्द सरकार ने बढ़ेगा तेरी बढ़ सकती है तो ऐसे में अब यह राहत मिली अज़ पर अपनी कंपनियों को चला ही रहे हैं ना जो कोई समझ में आता है कि बहुत कोई पैकेज मिला ना तो ग्रांट दी ए ना ब्याज में कोई माफी कि ए ब्याज पर तो हम लोग बैंकों से पहली पैस सकता हैं तो जो कोरोना पीरियट में जो मुसीबत आई है उस मुसीबत का सामना करने के लिए सरकार ने जो पैकेज नाम की बात कि है वह तो केवल बैंकों से रिन लिए और काम चलो रिन लेओ काम जलो तो यू पहले भी मिलते इंदो मिलते सब को मिलते थे सब लोग मजबूती के लिए जो फंड दिया गया है क्रसी सेक्टर में पसुपालन के लिए दिया गया है सब लोग मचली पालन के लिए पसुपालन के लिए पसुपालन के लिए पांच बनाने की बात कही है इसे किसानों की जो फसल है उनको रख सकेंगे सुरक्षित रहेगी उनको अपनी पसल का सही दाम ग्रांट देने के नाम पर मैं समझता हूं कि सरकार ने नगंड किया है केवल लोग लेकर के अपनी स्थी को बनाए रखो तो यह मैं समझता हूं ठीक नहीं है इसमें होना यह च समझारियों को तंखा दो तो इस लौकडाउन पीरियेट की तंखा भारस सरकार को देनी चाहिए थी इसी तरीके से बिजली में मतलब जो स्थाई सुलक है उसको या तो माफ करते भारस सरकार तरह से जदा कि जनरेटर्स को भी नहीं देना पड़ता और हम वसूल नहीं करते अच्वा उसको रिंबर्स करते मजदूर आज आप देखिए माईगरेंड लिवर कितनी परेशान है पैदली चल रही है तो ऐसे लोगों के लिए उनके खातों में पैसे डालने चाहिए तब जाकर कर ये लगता कि कोई पैकेज दिया ये तो रिड़ का पैकेज है एक तरह स आप सब बिजली मंत्री हैं राजस्थान में सरकार ने दो महीने का बिल डेफर किया हैं कई आपके जो विधायक हैं उन्होंने सीम वीची में ये मांग रखी कि उनको डेफर की जगे माफ किया जाए ताकि किसानों बरात मुंसे देखिए जो सुरू सुरू में तो लॉग सरकार को चाहिए कि वो स्थाई सुल्क जो है वो माफ करने के बारे में विचार करें और सम्मिन मिजे सम्मिन आपको बताये का द्यादेश लाकर हमको भी कह दें कि अभी कंपनियों को अमारी दिस्टिबूशन कंपनियों को इस देना नहीं पड़ेगा तो हम भी ने वसून कि यूजना सरकार की ताकि लोगों को किसी तरह की पेजल संबंदी परिश्या नहीं नहीं है फरवरी में हमने कुरोनम हमारी से पूर हुई पूरे राजस्तान का कंटिंजेंसी प्लान बना लिया था और उसमें हमने करीब 65 करोड रुपे मनजूर करके जिला कलक्टर्स को 50 प्सास प्सास लाग रुपे उनके डिस्क्रीशनी पावर पे छोड़ दिये और प्सास लाग रुपे जब खर्च कर देंगे तो उनको और पैसा दे दिया जाएगा और उनको यह का गया है कि हैंड पंटू वैल और इस्थानी कोई पाइप लाइन टूटी हुई है समर्सी बल्ब हम खराब है तो उसको ठीक कराना और जहां मानी जिए कोई सोर्स खत्म हो गया है तो आसपास के गाहों से परीवन के माध्यम से पानी पहुँचाना यह सारे काम हमने फरवरी में तेह कर दिये थे और जिलास्तर पर जो मारी कमेटी बनी हुई है इस्वार मानी मुक् से जीना पड़ेगा और हमारी हाड इम्मुनिटी को डबल उप करना पड़ेगा है यदि हम केवल मात्र घर में बैठे रहे तो हमारा देश और हमारी एकनोमी बिल्कूली रसा तल में चली जाएगी सवाल यह कि आपने जिस तरह का एकनोमी गतिवदियां चालू करनी सब्सक्राइब कर देंगे और काम करना सुभू कर देंगे और जो मालों आगे हैं तो उनको चवदें के क्वारंटाइन का पालन करते हुए उनको अपने अपने इस्तानों पर भेजना लोगों को को कोरोना के साथ जीने की आदत डालनी होगी और इसी तरह से लोगडाउन फोर के नियम तेक किया जाएंगे जिसके लिए कि इन सरकार को चाहिए कि राजी सरकारों के साथ समन्वे इस्तापित कर राजी सरकारों से चर्चा के बाद ही लोगडाउन फोर के नियम तेक किया जाएं